नमस्ते, मैं मधु और आज हम बात करेंगे जो Twinflame Abandonment की एनर्जी एक्सपीरियंस होता है और क्यों आपके Twinflame आपको अबांडन करते हैं, या तो फिर कभी-कभी आपके मन में क्यों ऐसे ख्याल आते हैं जिससे आपको मन करता है कि आप ये जर्नी अबांडन कर दो या आप इस रिलेशन को अबांडन कर दो। तो बेसिकली जब हम अपने रिलेशन में आगे बढ़ते हैं या जब हम मैनिफेस्ट कर लेते हैं अपने Twinflame को अपने consciousness में, तो उसके बाद हम एक प्यूरिफिकेशन प्रोसेस बिगिन हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है अपने अंदर। और जिस प्रोसेस को आप फास्ट ट्रैक कर सकते हो by doing your inner work, वो वैसे भी प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, अपने डिवाइन टाइमिंग के हिसाब से, अपने हिसाब से जा सकता है। बट अगर आप इसको जल्दी करना चाहते हो और फास्ट ट्रैक करना चाहते हो, so the process is to do your inner work under the guidance of a guru, जिससे आपको आपका हीलिंग जो है वो फास्ट ट्रैक हो जाए। क्योंकि, अ, कोई चीज़ को सेल्फ डिस्कवरी करने में बहुत टाइम जाता है and you know more than उसमें टाइम स्पेंड करने से अच्छा है कि हम वो टाइम को अपने Twinflame के साथ एक अच्छे पर्पसफुल लाइफ में ट्रांसफॉर्म कर पाएँ, है ना। किसको चाहिए कि पूरे लाइफ हम बैठ के ब्लॉक हील करें, right? So this is where I am you know sharing कि आप किस तरह से अपने ब्लॉक को देख सकते हो, किस तरह से अपना सपोर्ट क्लेम कर सकते हो। तो जैसे हमें दिखेगा कि जैसे आपके Twinflame अबंडन कर रहे हैं, आपके फ़ोन को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, या तो फिर आपको कुछ कमिटमेंट दिए होंगे और वो आते नहीं हैं, या तो फिर आपके मन में भी हो सकता है ख्याल आ रहे हो कि नहीं, नहीं करना है, ये चीज़ नहीं करनी, वो करनी है। तो ये जो अबांडनमेंट होता है कि छोड़ देना है, या तो फिर गिव अप वाली एनर्जी रहती है। तो ये अभी लगेगा कि जैसे हाँ ये चीज़ अभी हो रही है, पहले कभी ऐसा हुआ नहीं था, लेकिन that is not true. Okay, अगर आप आपकी Twinflame जर्नी में और इस रिलेशन में आने के बाद आपको अबांडनमेंट दिख रहा है, तो ये अबांडनमेंट काफ़ी डीप रूटेड होता है एंड कभी-कभी किसी के सोल में ये अबांडनमेंट इवन पास्ट लाइफ में भी देखने को मिलता है। ओके, तो अबांडनमेंट एक कोर ब्लॉक है Twinflame जर्नी में, और जिसके शायद लेयर भी हो सकते हैं, क्योंकि जब आपने चूज़ किया अबांडनमेंट तब से लेके अभी तक के जो भी आपके चॉइसेस है, जो भी आपके एक्सपीरियंसेस आपने अट्रैक्ट किए हैं, तो वो कहीं ना कहीं आपके अंदर बैठा हुआ है और उस सारे लेयर को हील करना एक प्रोसेस है, एक जर्नी है। लेकिन with mirror exercise, with some support, you can do it early या फास्टर। तो अबंडनमेंट ऐसा होता है कि कभी अगर you know जैसे आप पैदा होते हो, you know कभी-कभी होता है कि आपके मदर की या फादर की डेथ हो जाती है, या तो फिर आप अडॉप्टेड हो, या तो फिर ऐसा हो सकता है कि आपके बायोलॉजिकल पेरेंट है बट किसी वजह से आपके फादर अवेलेबल नहीं थे। बेसिकली ये काफ़ी कॉमन ब्लॉक है जो जनरेशन में इस जनरेशन में देखने को मिलता है। इवन बोथ you know कि फादर और मदर दोनों अपने काम को लेकर ऑक्यूपाइड हो गए, तो जिस उम्र में आपका सीखने का टाइम था, अपने आपको समझने का टाइम था, और जहाँ पे अपने पेरेंट्स का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था आपको अपने इमोशन के साथ कनेक्ट होने के लिए, आपको हेल्प करने के लिए, उस नर्चरिंग में और वो ज्ञान देने के लिए, तो वो नहीं हुआ है, right. The past life blocks are you know significant, but अगर आप उसमें नहीं भी जाके इसी लाइफ टाइम को भी देखोगे तो उस एनर्जी को आप हील कर सकते हो। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ हुई है कि जैसे you know parents आपको इमोशनल सपोर्ट देने के लिए अवेलेबल नहीं थे, you know कभी-कभी ऐसा होता है कि yes they did everything physically, कि उन्होंने हमको जो घर दिया, स्कूल जाने के लिए दिया, ये सारा किया, you know, तो फिर उनके हिसाब से लगता है कि उन्होंने बहुत कुछ किया है हमारे लिए। लेकिन सबसे बड़ा ज़रूरत जो होती है कि इंसान के लिए, as a human being we are much more in need of emotion rather than you know ये सारी चीज़। बाकी सारे चीज़ नीड है वो फुलफ़िल हो जाते हैं, लेकिन ये जो इमोशनल कमी जो रहती है उसको भरने के लिए टाइम लगता है। और अगर इस तरह का इमोशनल ब्लॉक है आपके अंदर कि जहाँ पे आपके पेरेंट्स you know दूसरे बच्चे होने की वजह से भी उनका अटेंशन आपसे हट जाती है, या इस तरह का कोई भी चीज़ हुआ है आपके बचपन में, तो फिर वो चीज़ अभी आपको अभी अपने रिलेशन में ट्रिगर होगा, क्योंकि वो अभी बचपन से लेके अभी तक आया है, कहीं ना कहीं आपने सोच लिया होगा शायद ऐसा ही है, सब लोगों के साथ होता है, सबके फादर you know काम करते हैं। लेकिन वो नहीं देखना है, ये देखना है कि आपको अगर बुरा लग रहा है so that is your block which can be healed, जिसको आप हील कर सकते हो। सो, इसलिए बिल्कुल you know झिझक के बिना देखिए अपने अंदर के क्या हुआ था आपके साथ, जहाँ पे आपके जहन में ये बैठ गया है। एंड कुछ कुछ ब्लॉक ऐसे होते हैं कि जो आपको you know बहुत डर पैदा होता है इवन वहाँ पे जाने के लिए या कोई चीज़ को एड्रेस करने के लिए। तो फिर with a support, with your energetic healing, you can heal that by loving that part of you with mirror exercise. सिर्फ आपको अपने अंदर ढूंढना है जो आपकी inner child अंदर से अकेली बैठी होगी, जिसके पास शायद you know जिसके पापा या मम्मा उसके साथ नहीं होंगे। So just connect with him और her and then just talk to her. सिर्फ बात करिए और पूछिए कि क्या चाहिए था आपको वहाँ पे, सिंपल। और वो जो भी बोले, और अगर बोले नहीं भी, you can give her a hug, give him a hug और love him, love her. And through that process, through this mirror exercise step, आप उस पार्ट को हील कर सकते हो। वो पार्ट धीरे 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 करके आपका वो ब्लॉक हील हो जाता है। And it is going to be a process, but आपको जहाँ जहाँ पे भी वो अबैंडनमेंट की लेयर दिखेगा, आप उसको देखिए, उस पार्ट के साथ कनेक्ट करिए। उस पार्ट को जितना love चाहिए और जितना भी आपका टाइम चाहिए, जितना भी आपसे love चाहिए, वो सारा उस पार्ट को दीजिए। क्योंकि आपके Twinflame आपके लाइफ में आपको छोड़ देने के लिए नहीं आए हैं, और ना ही गॉड ऐसे करते हैं कि चलो मैं इसके लिए इसके Twinflame लेके आता हूँ और थोड़ा सा बबल फेज होने के बाद चलो बाय बाय, you know, ऐसा नहीं होता। That is not a compassionate process, that does not happen in truth. Okay, तो जो ब्लॉक होते हैं, जो हमारे एनर्जेटिक ब्लॉक होते हैं, जैसे ही आपके Twinflame आपके कांटेक्ट में आते हैं तो फिर वो ब्लॉक एम्पलीफाई होना स्टार्ट होता है, मतलब बड़ा होना स्टार्ट होता है। और मतलब उन्होंने अगर एक बार भी फ़ोन को रिप्लाई नहीं किया तो आपके अंदर ऐसा लगेगा छोड़ दिया मुझे, ऐसा अंदर से फील होना लगता है। और जब Twinflame आपके ट्रू Twinflame करते हैं तो वो बहुत बड़ा चढ़ा के अंदर से पेन जैसा फील होता है। But just know that it is a abandonment block because of our unconscious parents और the unconsciousness in the environment जहाँ पे आप पले बड़े हो, वो आपके अंदर जहन में बैठ गया है और आप खुद को ज़्यादा देर तक वहाँ पे मत रखिए। Through inner work, through mirror exercise आप अपने inner child को उस consciousness में से, उस vibration में से निकालिए। क्योंकि जब आपके अंदर वो बैठा रहता है तो फिर आप वही एक्सपीरियंस, वही एनर्जी बार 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 अपने Twinflame के साथ अट्रैक्ट करोगे। आपको गुस्सा आएगा, आपको लगेगा कि वो इंसान मेरे साथ ऐसे कर रहा है, ऐसा कौन करता है, ये सब चीज़ें आपको आएगा। But know that that is your ego mind talking to you. Ego का काम है हमेशा आपके अंदर गुस्सा भरना और उससे फिर आप दोनों के अंदर दूरियां पैदा करना। अगर आपको सही तरीके से इसको अगर अंदर से हील करने का इंटेंशन है, अगर आप गॉड की आवाज़ सुनोगे जो बोलता है कि एक सिर्फ एक ब्लॉक है जो आप हील कर सकते हो, Harmonious Union आपका नेचुरल स्टेट ऑफ बीइंग है, तो फिर आप सिर्फ अंदर देखिए कि कहाँ पे हो रहा है और किस तरह से आप इस ब्लॉक को हील कर सकते हो, कितनी जल्दी आप इस ब्लॉक में से बाहर आ जाना चाहते हो। ओके, तो जैसे जैसे आपके अंदर ये चीज़ हील होती है वैसे वैसे आपके ट्विन के एनर्जी में भी वो हीलिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत जगह पे भी ऐसा होता है कि जो चाइल्डहुड आपका गुजरा है तो मैक्सिमम केस में उनके अंदर भी गुजरा है, ओके, वो भी अबांडनमेंट के थ्रू गए होंगे। सो have compassion, you know, abandonment ऐसा लगता है कि हमारे पास सब लोग होते हुए भी कोई भी नहीं है, ऐसी वाली फीलिंग अंदर लाता है।
तो फिर वो काफ़ी डरावना रहता है कि आप एक धरती पर आए हो और इतने सारे लोग हैं और आप काफ़ी वर्नरेबल हो, सेंसिटिव हो और आपको कोई भी नहीं है वहाँ पे। So that creates a deep fear, you know, dark space inside you. जो जितना दिन आपके अंदर रहेगा उतना आपके लाइफ में हर एक जगह पे वो मैनिफेस्ट होगा। Even you will not see that abundance in your finances और even you don't see that value, you know, जो हम रिलेशन की वैल्यू की बात करते हैं Twinflame में कि इतना डीप love होती है, डीप कमिटमेंट होती है, डीप लॉयल्टी होती है, लेकिन अगर अबंडनमेंट है तो ये सब डिवाइन एनर्जी वहाँ पे नहीं मिलेगा आपको, because abandonment वो सारी अच्छी चीज़ों को मास्क कर देगा, आपको कुछ भी फील नहीं होगा और ना ही आप अट्रैक्ट कर पाओगे। So rather than getting upset, है ना, कि Twinflame के साथ अपसेट में रहने से अच्छा है that you look within, अपने अंदर देखिए और अपने अंदर जहाँ पे भी ये चीज़ें आपको महसूस हो रही है, simple tool mirror exercise start करिए। एंड then जिस दिन आप रेडी होते हो Ascension करने के लिए कि नहीं हाँ मैंने मिरर एक्सरसाइज मास्टर कर लिया and you are feeling confident, अब मुझे Ascension करके harmonious union manifest करना है, join with me, you know I am here to support your harmonious union. और ये आसानी से मैनिफेस्ट किया जा सकता है जेफ एंड शलेया के टीचिंग के through. Twin flames are actually coming into harmonious union, ये पॉसिबल है और आप भी मैनिफेस्ट कर सकते हो। So just love yourself, let go the abandonment and claim your harmonious union. You deserve it. Thank you.